मेरे प्यारे बच्चों, आप सब लोग कैसे हो? पढ़ाई वढ़ाई ठीक ठाक चल रही है? चलिए आज मैं आपको आगे की कोरोना वायरस की कहानी सुनाती हूँ। बेटा, कोरोना वायरस ने हम सभी को सफ़ाई के प्रति काफ़ी सचेत कर दिया। कहते हैं ना, हर बुराई के पीछे एक अच्छाई छिपी रहती है। इस आपदा में हमने बहुत कुछ सीखा, जैसे केवल घर का बना ही खाना खाना, किसी से भी हाथ नहीं मिलाना, सबको नमस्कार करना, हाथ जोड़कर भीड़ वाली जगहों पर नहीं जाना। इस आपदा ने हमें मानवता सिखाई, जो शायद इस मॉडर्न युग में कहीं खोती जा रही थी। घर में सबको एक साथ मिलकर रहना सीखा। कुछ लोगों ने अपने शौक यानी कि हॉबीज को भी जिया, जो इस भागदौड़ वाली ज़िंदगी में नहीं कर पा रहे थे। समस्त नदी, नाले, तालाब, समुद्र आदि सभी साफ़ हो गए, जिसे हमारी सरकारें पिछले कई वर्षों से साफ़ करने का प्रयास कर रही थी, परंतु हर बार असफल रही। कभी-कभी तो ऐसा लगता है मानो प्रकृति हमसे बदला ले रही हो। सही बात है बेटा, प्रकृति के साथ हमें ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए और प्रकृति के साथ ही जीना चाहिए। बच्चों, हमें यह भी जानना ज़रूरी है कि कोरोना वायरस कितने समय तक किस सतह पर जीवित रह सकता है, ताकि हम लोग अपना ध्यान रख सकें और अपने आप को बचा सकें। बेटा, कोरोना वायरस सिरेमिक्स या कांच, सिरेमिक्स माने चीनी मिट्टी के बर्तन, इन पे लगभग पाँच दिन तक जीवित रह सकता है। कॉपर में केवल चार घंटे ही जीवित रहता है। प्लास्टिक पर यह दो से तीन दिन तक जीवित रह सकता है। स्टील पर भी यह दो या ती, दो से तीन दिन तक जीवित रह सकता है। लकड़ी पर चार दिन के लगभग जीवित रह सकता है। यह पानी में नहीं पाया गया है। अभी तक की शोध के अनुसार पानी में और फल सब्ज़ी आदि पर या पके हुए खाने में कोरोना वायरस नहीं पाया गया है। कपड़ों में ये बहुत कम समय तक ही जीवित रहता है। तो बेटा, जब हम कहीं जाएँ और अपने घरों की भी या हमारे घर में कोई आता है तो हमें अपने घरों की हर एक वस्तु को, कुर्सियों को, मेज को अच्छी तरह से साफ़ कर लेना चाहिए। हम कहीं जाते हैं तो यह भी चेक कर लें कि जहाँ पर हम बैठ रहे हैं या जिस चीज़ को हम छू रहे हैं वो साफ़ है या नहीं।
तो बच्चों, आपने देखा कि कोरोना वायरस किस जगह पर कितना, कितने दिन तक जीवित रह सकता है। अतः हमें बहुत ध्यान से सभी चीजों का इस्तेमाल करना चाहिए और हर जगह जाकर नहीं बैठना है। कोरोना वायरस बहुत गर्मी में जीवित नहीं रह सकता है, इसीलिए अगर हमने कोई चीज बाहर से मंगाई है, जैसे अमेज़न वगैरह से आप लोग सब खरीदारी करते हैं, तो उन पैकेट्स को थोड़ी देर के तीन चार घंटे के लिए बाहर धूप में रख दें व सैनिटाइज कर लें, उसके बाद ही हमें इसको छूना चाहिए। तो बच्चों, हमें अपना बचाव स्वयं रखना है, ध्यान रखना है हमें अपना हर समय। We have to be careful at every step so that we do not become the victim of corona virus. अफवाहों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है, सबका सहयोग करना है। जैसे डॉक्टर्स, नर्सेज, पुलिस कर्मी जो बेचारे अपनी जान पर खेलकर हम सबके लिए काम कर रहे हैं, हमेशा हमें उनका सम्मान करना है और उनका कहना मानना है। बेटा, आगे की कहानी थोड़ी सी बची है, उसे मैं आपको कल सुनाऊंगी। आज के लिए केवल इतना ही। Be happy, be safe, keep learning. Thank you.